हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ugc net परीक्षा क्या होती है। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि ugc NET परीक्षा का एग्जाम पैटर्न और उसका सिलेबस क्या है, ताकि आपको तैयारी करने में आसानी रहे। तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं कि ugc NET परीक्षा क्या है। दोस्तों किसी भी सरकारी या फिर किसी भी प्राइवेट कॉलेज में प्रोफेसर की नौकरी करने के लिए ugc NET की ऑनलाइन परीक्षा ली जाती है। ये परीक्षा राष्ट्रीय स्तर पर ली जाती है। तो आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, क्या आप लोग कॉलेज के प्रोफेसर बनना चाहते हो या नहीं। अगर आप बनना चाहते हो तो आपको ये ugc NET की परीक्षा देनी होगी। ये परीक्षा का नोटिफिकेशन मार्च और सितंबर के महीने में जारी किया जाता है, यानी कि साल में दो बार। इस परीक्षा में पास हो जाने के बाद आप किसी भी कॉलेज में शिक्षक बनने के योग्य हो जाते हैं। ugc NET एक कंप्यूटर द्वारा ली जाने वाली ऑनलाइन परीक्षा होती है। हर साल में दो बार इस परीक्षा का आयोजन किया जाता है। इस परीक्षा का आयोजन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा किया जाता है। दोस्तों ugc का फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन और NET का मतलब होता है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो इस दोनों को मिला के बनता है ugc NET की एग्जाम, यानी कि ugc NET परीक्षा। तो अब तो आप लोगों को समझ आ गया होगा कि ugc NET क्या होता है। ये आपको प्रोफेसर बनना है अगर आपको कॉलेज में, तो फिर आपको इस एग्जाम को देना होता है। उसके बाद आप किसी भी कॉलेज में शिक्षक बनने के योग्य हो जाते हैं अगर आप इसे पास करते हैं तो। तो अब आगे हम जानते हैं कि ugc NET exam का सिलेबस क्या है। दोस्तों मान लीजिए कि आप लोगों को शिक्षक बनना है, किसी कॉलेज में प्रोफेसर बनना है और आपने इसका फॉर्म भी भर के रजिस्ट्रेशन कर दिया है, लेकिन उसका सिलेबस में आपसे क्या पूछा जाएगा ये आपको जान लेना चाहिए, क्योंकि तभी आप इस एग्जाम को पास कर सकोगे। तो दोस्तों ugc के सिलेबस में आपसे पर्यावरण विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक विज्ञान और फोरेंसिक विज्ञान के बारे में पूछा जाता है। और भी सिलेबस में क्या-क्या होता है इसके बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर पता लगा सकते हैं। आपको सिर्फ गूगल में जाके ugc NET लिखना है तो ये सारी जानकारी आप तक पहुंच जाएगी। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप इसका सिलेबस भी चेक कर सकते हो, या फिर जब आप फॉर्म भरने जा रहे हो तब उसके पीडीएफ में आप इसके सिलेबस में कौन-कौन सी चीज़ आती है उसको भी चेक कर सकते हो। तो दोस्तों ये तो हमने बात की कि ugc NET exam का सिलेबस क्या है, और अब हम जानते हैं कि UGC NET exam का पैटर्न क्या है, मतलब किस तरह से ये एग्जाम ली जाती है। तो दोस्तों इस परीक्षा में दो प्रश्न पत्र होते हैं।
पहले प्रश्न पत्र में 50 प्रश्न आते हैं और हर प्रश्न के लिए इसमें 2 मार्क्स आपको मिलते हैं, यानी कि ये पेपर 100 मार्क्स का होता है। जो पहला पेपर है उसमें 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें हर एक क्वेश्चन का 2 मार्क्स आपको देते हैं, यानी कि टोटल 100 मार्क्स का हो गया। और दूसरा प्रश्न पत्र जो होता है, यानी कि जैसे मैंने बताया कि इस परीक्षा में 2 प्रश्न पत्र है, तो दूसरे प्रश्न पत्र में आपसे 100 प्रश्न पूछे जाते हैं और ये प्रश्न पत्र में आपको 200 मार्क्स का होता है। तो इन दोनों प्रश्न पत्रों को पूरा करने के लिए आपको 3 घंटे का समय दिया जाता है। इसमें आपको हिंदी और अंग्रेजी दो भाषा में पेपर होते हैं, जिसका चयन आपको फॉर्म भरते समय करना है। अगर आप फॉर्म में हिंदी चुनोगे तो आपका जो पेपर आएगा वो हिंदी के लैंग्वेज में आएगा। अगर आप फॉर्म में अंग्रेजी चुनोगे तो आपका जो भी फॉर्म होगा वो इंग्लिश लैंग्वेज में आएगा। तो इस तरह से आपको दोनों पेपर के लिए 3 घंटे का समय दिया जाता है, यानी कि पहले 50 प्रश्न वाले प्रश्न पत्र के लिए आपको 1 घंटा और दूसरे 100 प्रश्न वाले पेपर के लिए आपको 2 घंटे, यानी कि कुल मिलाकर आपको 3 घंटे का समय दिया जाता है। इसमें गलत जवाब के लिए नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, इसलिए आप किसी भी प्रश्न को छोड़ने के बजाय उसमें मार्क कर सकते हो, यानी कि उस प्रश्न को टिक कर सकते हो, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो ये आपको समझ लेना चाहिए कि ugc का net exam pattern कैसा है, ताकि आप उस हिसाब से अपनी तैयारी कर सको। अब दोस्तों बात करते हैं कि ugc NET exam का रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको कैसे भरना होगा। तो जैसे कि दोस्तों मैंने बताया कि ये साल में 2 बार आता है, कौन से महीने में आता है वो भी मैंने आपको बता दिया। जैसे कि यहाँ पे हमने देखेंगे तो ये एग्ज़ाम जो होती है वो 2 बार आयोजित हो जाती है, एक होती है मार्च में और दूसरी होती है सितंबर में। तो तब इस परीक्षा को जारी किया जाता है। तो अगर आपको इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है तो आपको गूगल पे जाना है, गूगल पे सर्च कर देना है कि UGC NET exam registration form कैसे भरे। इतना अगर आप सर्च करोगे तो आपके सामने बहुत सारे ब्लॉग और आर्टिकल आ जाएंगे, जिसको पढ़कर आप ऑनलाइन रजिस्टर करना सीख सकते हो और बाद में आप इनकी वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन रजिस्टर भी कर सकते हो। आपको अगर किसी का भी ब्लॉग पढ़ेंगे तो आपको ठीक से दिखाया जाएगा कि इस पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, अप्लाई कैसे करना है और इसकी जो एग्ज़ाम फीस है वो हमें कैसे पे करनी है। तो आपको गूगल पे जाना है, वहाँ पर ये सर्च कर देना है, जैसा मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है यही चीज़ आपको गूगल में सर्च करनी है कि UGC NET exam registration form कैसे भरे। आपके सामने जो भी रिजल्ट आते हैं उसको आप देखते जाइए, पढ़ते जाइए, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि इसका फॉर्म कैसे भरा जाता है। तो इतना आप गूगल से जान लीजिएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।